Hello everyone, welcome to this channel once again. Today's topic is IMPORTRANGE function in Google Sheet. ये फार्मूला भी काफ़ी पावरफुल है और ये फंक्शन माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में अभी तक अवेलेबल नहीं है। ये ओनली गूगल शीट में मिलेगा और काफ़ी यूजफुल है। Let's move to Google Sheet. जैसे ये एक पूरा एक गूगल स्प्रेडशीट है, ये शीट्स होते हैं और ये स्प्रेडशीट है, और हमें चाहिए नेक्स्ट नेक्स्ट स्प्रेडशीट से ये डेटा ये डेटा हमें इस शीट में लेके आना है, ये डेटा इस शीट में लेके आना है। ऐसे तो आएगा नहीं, is equal to ये देखिए नहीं आया, इंटर करेंगे काम नहीं करेगा ये। जैसे एक ही शीट में होगा तो आ जाएगा, ये ये आ जाएगा, एक एक ही स्प्रेडशीट के अंदर आ जाएगा। ये देखिए आ गया। ये डेटा एक ही स्प्रेडशीट के अंदर अलग अलग शीट में हो तो आ सकता है डेटा। हमने क्या लगाया, is equal to ये, और इसको ड्रैग कर दिया ये, बट हमें हमें डेटा लाना है अनदर स्प्रेडशीट से। उसके लिए यूज होता है import range function. Import range function अब लेके आते हैं, is equal to import range, imports data from another spreadsheet, is equal to import range, tab दबा देंगे या तो मैनुअली ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे। स्प्रेडशीट यूआरएल यानी कि ये जो यूआरएल है स्प्रेडशीट का यूआरएल यानी कि स्प्रेडशीट का लिंक, इसको कॉपी करेंगे, ये spreadsheet U R L comma range string, और स्प्रेडशीट का यूआरएल स्ट्रिंग है यानी कि टेक्स्ट है, उसको कोटेशन में कोटेशन के बीच में रखेंगे। फिर अब चाहिए स्प्रेडशीट का यूआरएल तो आ गया यानी कि स्प्रेडशीट का लिंक आ गया। अब कॉमा रेंज स्ट्रिंग यानी कि उसका रेंज, ये रेंज है बट उससे पहले और सारे बहुत सारे सीट में हो सकते हैं। हमें डिफाइन करना होगा कौन सा सीट से लाना है। जैसे सीट वन है, इसको रीनेम भी कर सकते हैं, डेटा कर देते हैं। फिर से ये भी कोटेशन के अंदर ही होगा, डेटा सीट के बाद ये एक्सक्लेमेशन मार्क यूज होगा। फिर ए कहाँ से चेक कर लेते हैं, ए वन से लेके जी टेन तक ले आते हैं। अभी ए वन से लेके यानी कि A one colon G ten तक लेके आते हैं पहले, डबल कोटेशन क्लोज, और डबल कोटेशन क्लोज करने के बाद एंटर मार देंगे। फिर फर्स्ट टाइम ये एक्सेस मांगेगा, ये अलाउ एक्सेस, उसको अलाउ कर देते हैं।
ये देखिए आ गया डेटा ए वन से लेके G eight nine five two three eight nine five two three. अगर हमें डायनामिकली चाहिए, जैसे यहाँ पे डेटा एंट्री होता ही रहेगा नीचे तक, तो उसके लिए यहाँ पे कर देंगे हम ये नंबर हटा के, या तो काफ़ी आगे तक लगा सकते हैं thousand, ten thousand, but ten thousand पहुँचने के बाद फिर से वो स्टॉप हो जाएगा, इसलिए नंबर हटा देंगे। ए वन से लेके जी, जी का रो नंबर, जैसे ए का row number one, A one से स्टार्ट होगा, A column one row start, और जी जी का हमें रो डिफाइन ही नहीं करना है, यानी कि जी का रो नंबर हटा देंगे, यानी कि वो सब जगह अनलिमिटेड है, तो ऑटोमेटिकली आ जाएगा। देखिए पहले डालते हैं टेन, फिर ये जी टेन, यानी कि रो बिना रो के मतलब अनलिमिटेड। जैसे अभी ये लास्ट में कुछ नहीं है, जैसे डालते हैं आज import range function is very useful. देखिए ये आ गया अपने आप। एक और भी करके देखते हैं, और नीचे तक लास्ट में यहाँ पे थाउजेंड में, अभी थाउजेंड कहीं से भी कर सकते हैं। Hello world, world is very nice, very beautiful. अब यहाँ देखेंगे रिफ्रेश हो रहा होगा, hello world, world is very beautiful. यहाँ पे जितना भी डेटा एंट्री होता ही रहेगा नीचे तक, यहाँ पे ऑटोमेटिकली आता रहेगा। अगर हमें दो जी तक नहीं चाहिए, यहाँ तक चाहिए तो तीन कॉलम तक चाहिए। जैसे चलो बी तक करके देखते हैं, जी की जगह बी कर देंगे, बस दो कॉलम ही आएंगे। ये देखिए। ओके गाइस, आने वाले वीडियोस में IMPORTRANGE और एडवांस तरीके से देखेंगे। Thanks for watching, see you in the next video. Happy learning.